तो दोस्तों, मैं आपका अपना वही पुराना शुभांग त्रिपाठी अपने उसी पुराने हाल, उसी पुराने हड्डी और उसी पुराने खाल के साथ आ चुका हूँ। तो दोस्तों, जैसा कि आपने अपने थंबनेल में देखा है, आज का हमारा टॉपिक होने वाला है pc हार्डवेयर के बारे में। तो मेरे पास ये अपना एक pc है जो कि बहुत ही लो स्पेसिफिकेशंस के साथ आता है, लेकिन क्या करूँ मैं इसी को यूज़ करता हूँ। तो आज हम अपने pc हार्डवेयर के बारे में जानेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मेरी हमेशा की तरह वही एक पुरानी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एंड तक देखिएगा, और अगर आपको हमारे वीडियो अच्छा लगता है तो हमारे वीडियो को लाइक, हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। तो चलिए चलते हैं, सो let's go. दोस्तों, मैंने सोचा कि आपको अपने इस pc से इंट्रोड्यूस ही करा जाए कि इसकी स्पेसिफिकेशंस कितनी है, कि एक ये लो एंड pc कहलाने के काबिल है। तो चलिए मैं आपको इससे इंट्रोड्यूस करता हूँ। दोस्तों, इसमें ram दो जी बी ram है जो कि एक अलग-अलग स्लॉट में लगा हुआ है। और processor की अगर हम बात करते हैं तो इसमें acer का pentium duo core processor है जो कि बहुत पुराना है, बाबा आदम के ज़माने का processor आप इसे कह सकते हैं बड़े आराम से। तो दोस्तों, इसमें अगर एस एस डी कार्ड की बात करें तो इसमें एस एस डी कार्ड है ही नहीं, इसमें हार्ड डिस्क लगी हुई है जो कि है एक टी बी की। अगर हम इसकी मदरबोर्ड की बात करते हैं तो इसमें मदरबोर्ड acer का एच सिक्सटी वन यूज़ हुआ है, बस इसमें कोई और एक्सटर्नल चीज़ें नहीं लगी हुई हैं। दोस्तों, मैंने अपना एक लौता pc सिर्फ आप ही के लिए खोला है, तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा। तो दोस्तों चलिए जानते हैं सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो कि है इसका processor. processor दोस्तों, आप सीपीयू को computer का ब्रेन कहते हैं जनरली, लेकिन आप processor को इस तरह से कह सकते हैं कि processor सीपीयू का ब्रेन होता है। तो चलिए जानते हैं processor. ये आप ये जो देख रहे हैं ये processor नहीं है, processor के ऊपर लगा हुआ फ़ैन है, क्योंकि processor जो है काफ़ी जल्दी गर्म हो जाता है। processor को ठंडा करने के लिए ये फ़ैन लगाया जाता है। तो चलिए इस फ़ैन को हटाते हैं जल्दी से और फिर आपसे आगे बात करते हैं। दोस्तों, ये हमने अपने सीपीयू का फ़ैन खोल लिया है। अभी फ़ैन के नीचे आप सोच रहे होंगे लोहे जैसा दिखने वाला क्या चीज़ है, तो आपको बता दें लोहे जैसे दिखने वाली चीज़ हीट एब्जॉर्बर है। ये हीट एब्जॉर्बर ऐसा काम करता है जो कि एक लोहे का मेटल होता है, और आप ये जानते होंगे कि हमारा जो processor वो भी मेटल से ही बना होता है। तो मेटल, ये मेटल ये बहुत बड़ा मेटल है, तो उस मेटल की हीट को ये एब्जॉर्ब कर लेता है। तो इससे हमारा जो processor है वो ठंडा रहता है और हमारा जो सीपीयू है वो अच्छे से काम करता है, फास्ट काम करता है। तो चलिए चलते हैं, हम इसको भी खोल के आपसे आगे बात करते हैं।
दोस्तों अब आप जो देख रहे हैं ये है हमारा ओरिजिनल processor, जो कि पेंटियम का डुओ कोर है। और आप अपने अलग-अलग सीपीयू के हिसाब से अलग-अलग स्पेसिफिकेशंस होते हैं, तो सबका अलग-अलग processor वगैरह आप लगाते हैं। तो आप इस तरह से इसको खोल भी सकते हैं। ये दोस्तों सी हमें अगर हम pc बिल्ड करते हैं जनरली, तो ये हमें हमारा processor अलग से लेना पड़ता है और ये पूरा मदरबोर्ड में आता है। ये ram वगैरह भी अलग से लेना पड़ता है, हम आगे इसके बारे में देखते हैं। चलिए अब हम ram के बारे में बात करते हैं। इसको मैं ऐसे ही रहने देता हूँ, बाद में इसको मैं फ्री जब ये वीडियो ख़त्म हो जाएगी तो मैं इसको फिर से टाइट कर दूँगा। दोस्तों ये है ram. ram को, ram का फुल फॉर्म तो हम सब जानते ही हैं, स्कूल में मैम ने रटा रटा के पढ़ाया रैंडम एक्सेस मेमोरी। तो इसमें ram स्पीड आपकी डिसाइड करता है pc की। जैसे कि अगर हमारे pc में दो जी बी ram है तो अच्छी स्पीड आएगी, तीन जी बी ram है तो उससे भी अच्छी आएगी, चार जी बी तो उससे भी अच्छी आएगी, एक जी बी बहुत घटिया आएगी। वैसे मैं ये सब क्या बता रहा हूँ, ये सब तो बच्चा भी जानता है। तो अगर इसको देखें तो ये हमारा पूरा मदरबोर्ड हो जाता है। और आप सोच रहे हो कि ये क्या चीज़ है, दोस्तों ये भी हमारा एक हीट श्रिंकर ही है। अगर हमारा मदरबोर्ड भी गर्म हो जाता है बहुत, तो जब हमारा मदरबोर्ड गर्म हो जाता है तो ये सारी हीट को श्रिंक कर लेता है। और यहाँ पे ये आप देख रहे हैं तो ये हमारी हार्ड डिस्क लगी होती है। हार्ड डिस्क के अगर आप ऊपर देखेंगे तो ये हमारा डीवीडी राइटर है, और अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो ये हमारा इलेक्ट्रिक आउटपुट है, जहाँ से हमारी इलेक्ट्रिसिटी आती है। और अगर यहाँ पे कुछ फैंस लगे होते हैं। दोस्तों अगर हम बात करें कि सीपीयू के पीछे यहाँ पे क्या-क्या चीज़ें होती हैं, तो मैं आपको बता दूं, आप ये जो सबसे ऊपर वाला फ़ैन देख रहे हैं ये इलेक्ट्रिसिटी आउटपुट का फ़ैन है, जो कि इलेक्ट्रिसिटी आउटपुट को ठंडा रखता है। और ये जो बीच वाला फ़ैन है ये नॉर्मल आपकी pc की गर्म हवा को निकाल के बाहर फेंकता है। और यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे हमारा स्क्रीन कनेक्ट होता है इससे, और ये वाला हमारा कीबोर्ड का है, ये वाला माउस का है, ये वाला प्रिंटर्स वगैरह के हैं। और यहाँ से आप अपना वाईफाई का ईथरनेट लगाते हैं। ये यूएसबी पोर्ट्स हैं, ये माइक वगैरह के पोर्ट्स यहाँ पे हैं। और ये सबसे ऊपर वाला जो देख रहे हैं ये मेन इलेक्ट्रिसिटी पोर्ट है। बस यही है सब कुछ।
तो अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और हमें सब्सक्राइब बटन दबा लीजिए और बेल आइकन को भी पुश कर दीजिएगा, क्या जाता है आपका। तो अगर आप हमारे ये चैनल पर नए हैं तो
कट कर देना प्लीज़ इसे।
दोस्तों मैं कह रहा था कि आपको जिस तरह की भी वीडियो चाहिए हो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर इन्फॉर्म करिएगा, ताकि मैं अक्सर इसी तरह की वीडियोस बनाता रहूं।
पचास बार बोले हैं पढ़ने निकले वाले छात्रों को राजनीति से दूर रहना चाहिए हैं? अबे पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ आई ए बनो और देश को संभालो।